जिला प्रशासन और यातायात विभाग की लाख समझाइश के बाद भी फुटपाथ पर अतिक्रमण करने वालों के खिलाफ अब प्रशासन सख्त एक्शन लेने जा रहा है। फुटपाथ पर अतिक्रमण पाया गया तो सामान स्थायी रूप से जब्त होने के साथ दुकान सील करने की कार्रवाई की जाएगी। देखिए एक खास रिपोर्ट। यातायात को सुगम बनाने के लिए इंदौर जिला प्रशासन, नगर निगम और यातायात विभाग द्वारा संयुक्त मुहिम चलाई जा रही है। इसके तहत फुटपाथ पर अतिक्रमण करने वालों के खिलाफ मुहिम चलाई गई है, जिसके तहत शहर के प्रमुख मार्ग और चौराहों के आसपास के फुटपाथ को अतिक्रमण से मुक्त कराया जा रहा है। कार्रवाई के दौरान फुटपाथ से जब्त सामान को दुकानदार द्वारा जुर्माने की राशि भरने के बाद निगम वापस दे देता है, लेकिन अब कार्रवाई को सख्त करते हुए नियम कड़े किए जा रहे हैं। फुटपाथ पर फिर उसी दुकानदार द्वारा अतिक्रमण मिला तो प्रशासन स्थायी रूप से सामान जब्त करने के साथ ही दुकान सील करने की कार्रवाई करेगा। कलेक्टर आशीष सिंह ने सभी दुकानदारों को अंतिम चेतावनी दी है।
देखिए, निश्चित रूप से जो ट्रैफिक की समस्या है उसके जो दो तीन पहलू हैं उसमें एक बहुत बड़ा पहलू ये भी है कि जो रोड विड्थ होती है वो अवेलेबल नहीं होती है वाहनों को चलने के लिए। उसमें कहीं न कहीं या तो फुटपाथ या फुटपाथ से आगे अतिक्रमण कर लिया जाता है, अस्थायी टाइप का अतिक्रमण कर लिया जाता है। खासतौर पर दुकानदारों के द्वारा अपनी दुकान के बाहर जो सामान फैला दिया जाता है वो बहुत बड़ा एक न्यूसेंस है। लगातार हम लोग जो ऐसी बिजी रोड्स हैं उनके ऊपर अनाउंसमेंट भी करवा रहे हैं। एक दो बार हम लोगों ने कार्रवाइयाँ भी करी हैं, लेकिन ये देखने में आ रहा है कि बार बार पुनः ऐसी चीज़ों को रिपीट किया जा रहा है। तो निश्चित रूप से भविष्य में ऐसे जो अगर कोई ऐसा काम करता है तो उसका सामान परमानेंटली हमारे द्वारा जब्त किया जाएगा, जो उसको वापस नहीं किया जाएगा, और आवश्यकता पड़ी तो दुकान को भी परमानेंटली बंद कराने की कार्रवाई करी जाएगी। इसी के साथ साथ जो बेसमेंट्स हैं उनको हम लोगों ने नोटिस देने स्टार्ट किए हैं, जिनका यूज़ पार्किंग के लिए होना था लेकिन अभी कॉमर्शियल उपयोग हो रहा है। बहुत जल्दी ही उनको भी बंद कराने की कार्रवाई हम लोग इसी सप्ताह से प्रारंभ करेंगे। जो बड़े-बड़े कार्य हैं फ्लाईओवर से संबंधित, लेफ्ट टर्न से संबंधित, उन पे तो काम चल ही रहा है, लेकिन ये छोटे-छोटे ऐसे कार्य हैं अगर हम लोग करेंगे तो काफ़ी कुछ सहूलियत ट्रैफिक में लाई जा सकती है। देखिए, अभी ऐसी पूरी सूची तो तैयार नहीं हुई है। प्रत्येक जोन में ऐसे आइडेंटिफाई करके नोटिस दिए जाने का काम जो वो चालू किया गया है। लगभग डेढ़ सौ के आसपास ऐसे नोटिस जो है वो दिए जा चुके हैं। इसी सप्ताह से हमारी बंद कराने वाली कार्रवाई प्रारंभ होगी।
प्रशासन और निगम द्वारा यातायात सुधार के लिए जो छोटे-छोटे बदलाव किए जा रहे हैं, उससे कई स्थानों पर यातायात सुगम हो गया है। Bureau report, MP news, Indore.